ये खंडहर हैं जो कभी झूठ नहीं बोलते, अपनी कहानी स्वयं बयां करते हैं।
अपने इतिहास से परिचय कराते हैं। काल के हाथों बचे शेष अवशेष हमें सचेत करते हैं। मगर समय किसी का सगा नहीं होता। खंडहर की गई गलतियों से सबक लेने का आग्रह करते हैं। लखनऊ की नवाबी कोठियां के अंतर्गत ये हमारा चौथा एपीसोड है। शाम-ए-अवध लखनऊ के बाग बगीचों, पार्कों व अपने गंजों के कारण लोकप्रिय रहा है, जैसे डालीबाग, चारबाग, आलमबाग, सिकंदरबाग, खुर्शीदबाग आदि। गोमती नदी के तट पर ऐसा ही एक बाग है, नाम है मूसा बाग पैलेस। उजाड़ होना भर ही इसकी कहानी नहीं है, अपना गौरवशाली इतिहास है इसका। शेष बचे अवशेष आज भी मौजूद है। लोग इन्हें भूतिया खंडहर भी कहते हैं। ऐसा शायद शेष बचे अवशेषों को किसी संभावित नुकसान से बचाने के उद्देश्य से कह दिया जाता है, ताकि डर की वजह से लोग इसे देखने न आए। पहले ये स्थल कुछ इस प्रकार का होता था। इंडो यूरोपियन शैली में बनी इस कोठी के अवशेषों को देख इसकी उस समय की गौरवशाली अकड़ महसूस की जा सकती है। इसका आर्किटेक्चर पिछली वर्णित कोठियों जैसा ही लगता है। लखनऊ अपनी नवाबी जीवन शैली व मेहमान नवाजी के लिए जाना जाता है। शहर से दूर इस कोठी में अवध के छठे नवाब सादत अली खां आराम के लिए यहाँ वक्त बिताया करते थे। मेहमानों के मनोरंजन के लिए बाघों, दरियाई घोड़ों, हाथियों और भैंसों की लड़ाई का आयोजन किया जाता था। कोठी में एक सुरंग भी है, जिसका संपर्क शहर की अन्य कोठियों संग था। कोठी के खंडहर देख इसके शाही अतीत की कल्पना की जा सकती है। लखनऊ में रहने के लिए अंग्रेजों को रेजिडेंसी के बजाय मूसा बाग देने की दो बार पेशकश की गई थी। पहली बार नवाब गाजीउद्दीन हैदर ने और दूसरी बार उनके पुत्र नसीरुद्दीन हैदर ने। दोनों ही बार अंग्रेजों ने पेशकश ठुकरा दी। सन अठारह सौ सत्तावन के बगावत के दौरान कोठी प्रांत के क्रांतिकारियों का अड्डा बन गई थी। अंग्रेजों के खिलाफ सशस्त्र क्रांति के दौरान ये wajid ali shah की पत्नी हजरत महल और पुत्र शहजादे बिरजीस कद्र का शक्तिशाली गढ़ बन गया था। 18 मार्च सन अठारह सौ अट्ठावन को कर्नल जेम्स ऑटम ने wajid ali shah के आलीशान महल परिसर कैसर बाग पर कब्जा कर लिया। बाद में मूसा बाग पर हमला किया। इस हमले में करीब 500 भारतीय मारे गए और बेगम हजरत महल तथा शहजादे बिरजीस कद्र नेपाल के रास्ते में बिथौली चले गए। मौलवी अहमदुल्लाह को गिरफ्तार कर उनका सिर कलम कर दिया गया। मूसा बाग पर हमले के दौरान अंग्रेज अफसर कैप्टन फ्रेडरिक वेल्स बुरी तरह घायल हो गया था। कोठी के अवशेष के सामने अहाते में उसकी कब्र है, जिसे स्थानीय लोग कप्तान शाह बाबा की मजार कहते हैं। पोस्ट अगर पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर बेल बजा दें।